हाई इब्रियोन कुकू दपू मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मैंगो का सीजन चल रहा है आज हम मैंगो का स्पांज केक बनाने वाले हैं आप चाहे इसको टी टाइम केक की तरह खा सकते हैं या फिर इसकी आइसिंग भी कर सकते हैं आज की वीडियो में मैं सेयर करने वाले हूँ बहुत सारे टेप्स कियों आपके केक फूलता नहीं है अगर फूलता भी है तो बाद में बैठ जाता है क्यों इसके ऊपर बहुत सारे क्राक्स आ जाता है उपर से थोड़ा ड्राई लगता है या फिर कभी-कभी जब आप साइड से बहुत ज्यादा आ जाता है उसारे टेप्स में सेयर करने वाले हूँ अगर आप इगनर है तो जरू देखिया आज की वीडियो आज हम बिना बनके कड़ाई में बनाने के बाद भी कितना अच्छा बना है बिल्कुल सॉप्ट और स्पॉंजी बना है अगर आपको अगली वीडियो की नोटिफिक्स अपको सबसे पहले मिले वीडियो अच्छी लगए तो लाइक करें सब्सक्राफ करना फिल्कुल फ्री है चले शूरू करते हैं क्यूंकि हम कडाइब बनाने बाले हैं सबसे पकड़ाई ले लें चाहे तो यहां को कर ले सकता है कोई भगो जल जाएगा आपको अलुमिनियम का ही वर्तन लेना है यहां पर देखिए जो नमक के यह रेट की तरह देख रहा है क्यूंकि मैं इसमें बार बार बेक करते हूं इसलिए इसका कलर जो है चेंज हो चुका है आप चाहे तो बीना नमक के भी बेक कर सकते हैं लेकिन नमक डालें तो इसका जो हीट है चारो तरफ से एकचे से आएगा और केक अच्छे से फूलता है और केक में अच्छी तरह से कलर आ जाता है और इसके उपर इस तरह से कोई प्लेट या कटोरी आप रख सकते हैं या फिर कोई रिंग रख सकते हैं या पिर इस तरह की जाली आती है इससे को यूज करें कि उसका जो कलर है थोड़ा खराप हो जाता है इसके बाद जो भी टीन आप ले रहे हैं कड़ाई के अंदर इस तरह से रखके धकन लगा के चेक कर लेजिए सही से फीट हो रहा है कि नहीं कि बैटर बनाने के बाद आपको ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा इस त टील का ढकन जो होता है वह अच्छे से गरम होता है तो उपर से हीट मिलता है केक को अब हम कड़ाई को लो फ्लेम में रखेंगे और जब तक हम बैटर रेडि करेंगे तब तक इससे प्रीट कर लेंगे हमें 10-15 मिनिट चाहिए होता है प्रीट करने के लिए जब तक हम केक टीन को ग्रिस कर लेंगे ऑईल या बटर कुछ भी आप यहां पे लगा सकते हैं इस तरह से पहले या बटर लगा ले और इसके बाद नीचे एक बाच्मेंट पेपर या फिर बटर पेपर लगा लेंगे इस तरह से कूल कट करके आप चाहिए तो यहां पर मैदा डस्ट कर सकते हैं तो उपर थोड़ा सा ओल लगाएंगे और साइड से भी हम बटर पेपर लगा लेंगे यilde से लगाना से क्या होता है कि केक का जो side होता है जलता नहीं है हाड़ भी नहीं होता है क्योंकि हम कड़ाइए में बनाता है बिन घुब है साइड में ओभी बन जाता है लेकिन यह थोड़ा ज्यादा अच्छा बनता है अगर आपके पास बटर पेपर है तो जरूर लगाए ने तो इसी छोड़ दीजिए यहां भी देखिए एक बटर पेपर मैंने थोड़ा बड़ा करके इसमें लगाया है इस तरह से लगाएंगे तो कभी भी केक थोड़ा ज्यादा फूलता है या फिर केक टीन का हाइड थोड़ा कम है आपका तो इसमें आपको मदद मिलती है केक बाहर नहीं जाता है केक टीन को साइड में रखतेंगे और यहां पर में ले रहे हूं एक कप आम यहां पर आप कोई भी आम ले सकते हैं अ पर देखिए एक कप आम को में इसमें डाले हो और साथ में में हाप कप चीनी डाले हो अगर आपको ज्यादा मीठा पसंद है तो आप ज्यादा डाल सकते हैं आज मैं आइसिंग के लिए बना रहे हैं स्पांज केक तो इसलिए चीनी थोड़ा कम डाले हो अगर आपको टी टैम छैसे दूद हो गया या पानी कम डालेंगे बहुत ज्यादा थिक पैटर बनेंगे तब यी केक उपर से हाड लगता है बीना पानी या दूद डालें आम और चीनी को पीस लेंगे और इस तरह से बोल में डाल देंगे इसके बाद हम इसमें दूसरी चीज़ा आड़ करेंगे अब हम इसमें वान फॉत कप टेल डालेंगे आप ध्यान रखें बीना किसी फ्लेबर का तेल ले लिजी या फिर बटर ले सकते हैं तेल आदा और बटर आदा भी ले सकते हैं लेकिन बटर को रूम टेम्टरेचर पर ले लिजी और थ दियान रखे की में च्वह से आपस में तक फेट लेंगे तक कि शारी चीजे आपस में मिल जाए और एक क्रीमी टेक्स्चर आजा इसमें अब हम दूसरा बोल ले लेंगे इसके उपर एक चली रखेंगे क्योंकि हमें मेदा को चान के लेना है मेदा को चान के लेना बहुत तरह में दिखाने के लिए अलग शीक्र अब्र कर लोग Caitlin हुए difficड क snatchमर्थ guests खुड़ा करके मेदा इसको उपर डाले दबा धा के कभी ना डाले इसमें और उपर से भरके नाले इस तरह से लेबल करके एक कप मेंदा लेना है आपको टोटल मैंने यहां पे डेड़ कप मेंदा लिया है साथ में में वन पूर टीस्पून बेकिंग सोडा डाले हूं जिसे हम मिठा सोडा बोलते हैं जो पकोड़े बगरा बनाने में हम यूज करते हैं इसे भी लेबल करके लेना है और साथ में में डाले हूं एक टीस्पून बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर डालना बहुत जरूरी है इसे भी लेबल करके मैं इसमें डाले हूं यहां पे ध्यान रखे आपका बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा जो है बहु करने लेकिन इक डिरेक्षन में आपको इसे से हलके हाथ। इस जब तक हम इसको पूरी तरह से डालेंगे सारा मैदा और मिलते जाएंगे तब तक सारे लंप इसुसमें से से चलेजाएंगे अगर आप दोबार डालेंगे इस तरह से भी आदा अब में दूबर यहां वानफोत कप मिल्क ले रहे हूं पहले हमने इतना ही दूद लिया था तो इस चीजिस का ध्यान रखें की चितना भी आपको दूद लेना है पहले आदा डाल दे और बाकी का जो आदा है थोड़ा ठोड़ा करके डाले थाकि आपको सही अंदाज रहा है कि कितना दूद डालना है अगर आप बिगनर है तो यह बहुत जरूरी है आपके लिए यहां पर मैंने पूरी तरह से आदा कब दूद डाल दिया है आपको साथ एक चम ज्यादा यह कम भी लग सकता है यहां पर अच्छी तरह से मिला लेंगे और और यह बहुत जरूरी है क्योंकि हम इसमें बेकिंग सोडा का यूज करते हैं बेकिंग्स सोडा को अक्टिबेट करने के लिए हमें विनिगर यह राश्ट में ही डाले और 15-20 से के अंदर इसको अच्छे से मिला लेजी और टिंग लिजी और केक टिंगर डाल दिजे तो अ बड़ा बड़ा क्राक्स होता है जैसे फट चुका है किस तरह से दिखता है इसके बज़े से होता है यह बहुत जरूरी है और आप यहां पर एक चीज का ध्यान रखे अगर आप इसमें जो दूद आड करें वह थोड़ा कम हो जाए बैटर ज्यादा थीक हो तो इसके बज़े अब हम जल्दी से केक टीन को कड़ाई के अंदर डाल देंगा रखकन लगा के इसको लो फ्लम में 35 मिनट तक बेक करेंगे 35 मिनट से पहले कभी भी खोल के इसको ना देके नहीं तो आपका केक जो फूल रहा होगा और नीचे बढ़ जाएगा दिरे-दिरे 35 मिनट बाद इसको चेक कर लेंगे देखिया अगर आपको इस तरह से दिख रहा है तो जल्दी से इसका डखकन लगा के इसको दस मिनट के लिए और बेक कर लीजिए अभी अगर इसको खूलेंगे यह फूल रहा है तो बीच में से दप जाएगा यह देखिया मैंने 45 मिनट बाद चेक किया है इस तरह से है अभी भी शॉप्ट लग रहा है उंगली लगा के पहले देख लीजिए अगर बहुत शॉप्ट है तो ढख लीजिए इसको चेक करने के और जरूरत नहीं है टूत्विक से 55 मिनट बाद हम इसको चेक कर लेंगे देखिया कितना अच्छा कलर आ चुका है हरकी से कुचबु आने लगिया इसमें से 50 मिनट में मैंने एक बार चेक किया था थोड़ा सा कच्छा था अभी 55 मिनट बाद हम इसको चेक कर रहें टूत्विक डालके अलग-अलग जगे से च लगा के छोड़ देंगे इस तरह से आपका जो अंदर से थोड़ा सा कच्छा पन लगता है बाद में वो नहीं लगएगा क्यूंकि कभी-कभी टुथ पिक से जब हम चेक करते हैं तो परफेक्ट लगता है तो फिर बाद में ठंडा होने के बाद हमें लगता है कि थोड़ा सा कच्छा है अंदर से पांच मिनट बाद केक को हम निकाल लेंगे और एक कुलिंग ड्याक के उपर इस तरह से रखेंगे और एक कीचेन टावल इसके उपर ढग देंगे डग के ठंडा करेंगे तो उपर से केक थोड़ा सा जो हाड होता है साइड से भी हाड होता है ओ धीर ध इसके उपर रखेंगा और इसको पलड़ देंगे दो तिन बार ट्याप करेंगे केक टिन हमारा निकल जाएगा आसानी से किनकि हमने इसमें बटर पर लगाया था अगर आप मैदा डेस्ट करेंगे तब भी अच्छे से निकल जाता है और कितना स्पंजी और कितना जालीदा सकते हैं बेकिंग की टाइम पर आज की रेसिपी आपको कैसा लगा कमट सेक्षिन में जरूर लेके अगर आप चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल एकन जरूर प्रेस करें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सेयर कर दें मिलते और एक नई रेसिपी के साथ तब तक कुछ रहिए हल्दी रहिए और सेफ रहिए